हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back my YouTube channel law with Ronit. साथियों, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए एक नए वीडियो के साथ आए हैं, जो कि आज माइनर एक्ट का मैं वीडियो लेकर आ रहा हूं। और ये वीडियो जो होगा वो एमसीक्यू सेशन का होगा। किसका होगा? Sexual harassment of women at work place 2013 का जो एक्ट माइनर एक्ट को ऐड किया गया है UP PCS-J के सिलेबस में, इसी एक्ट को मैं आपके सामने लेकर के आ रहा हूँ। दोस्तों अगर आपको लगता है कि इसका आपके पास पीडीएफ होना चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। लॉ विथ RONIT के नाम से सर्च करेंगे टेलीग्राम पर जाके तो आपको इसका पीडीएफ आसानी से वहाँ से मिल जाएगा। और दोस्तों अगर आपको ये लगता है कि इसको आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, क्योंकि आप इसको सेक्शन वाइज पढ़ना चाहते हैं, तो आप हमारे इसी यूट्यूब चैनल पे प्लेलिस्ट में जाकर के वॉच कर सकते हैं। इसका मैंने डिटेल एनालिसिस किया है, वहाँ पे एक डिटेल वीडियो आपको मिल जाएगा। दोस्तों बिना देर किए हम इसको स्टार्ट करते हैं। इसमें दोस्तों लगभग 70-80 क्वेश्चन है, उन सभी क्वेश्चन को मैं एक साथ डील करने वाला हूँ। और ये बाइलिंगुअल है, हिंदी में भी है और इंग्लिश में भी है। इन दोनों लैंग्वेजेस में मैं आपको पढ़ के बताने वाला हूँ और इसमें समझाने वाला हूँ। तो स्टार्ट करते हैं। The sexual harassment of women at work place, इसमें क्या दिया है? प्रिवेंशन दिया है, प्रोहिबिशन दिया है एंड रिड्रेसल एक्ट 2013 का ये एक्ट है। महिलाओं के कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न निवारण प्रतिषेध और प्रतितोष अधिनियम 2013 इस एक्ट का पूरा नाम है। इस एक्ट से भी क्वेश्चन बन सकता है कि हाँ ये जो एक्ट लागू किया गया है 2013 का, ये किस चीज़ को बार्ड करता है? तो दोस्तों ये निवारण को, प्रतिषेध को और प्रतितोष को, मीन्स कि प्रिवेंशन को, प्रोहिबिशन को और रिड्रेसल के लिए ये एक्ट पारित किया गया 2013 का ये एक्ट। कौन सा? The sexual harassment of women at work place act का। दोस्तों इस केस को हम स्टार्ट करते हैं, इस क्वेश्चन को, इस सीरीज को हम स्टार्ट करते हैं। उससे पहले हम आपको ये बता देना चाहते हैं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल बटन दबा दें, जिससे मैं कोई भी लेटेस्ट अपडेट देता हूं यूपी पीसीएस के रिगार्डिंग तो आपके पास आसानी से पहुंच जाए। अगर दोस्तों आपको सभी माइनर एक्ट्स के पीडीएफ चाहिए और सभी माइनर एक्ट्स के वीडियो चाहिए तो आप हमारे चैनल पे जा करके प्लेलिस्ट सर्च कर लेंगे, वहाँ पर आप सबको आसानी से मिल जाएगा। देखिए first question, how many chapter and section are in the sexual harassment of women at work place act 2013। महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 में कितने अध्याय एवं धाराएं हैं? अब यहाँ से क्वेश्चन पूछ रहा है कि कितने अध्याय हैं, तो दोस्तों आप सभी ने देखा होगा कहीं ना कहीं इसमें 8 चैप्टर है और 30 सेक्शन है, मीन्स कि 8 सेक्शन की बात करता है और 30 धाराओं की बात करता है। कौन? तो ये हमारा सेक्सुअल हरासमेंट एट वुमेन वाला। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की, sexual harassment of women at work place prevention prohibition act 2013 extended to, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 का विस्तार कहाँ तक है? तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होल ऑफ द इंडिया होगा। अब जो भी कानून बन रहा है सभी भा-, संपूर्ण भारत पर लागू हो रहा है। इसमें यह नहीं है कि जम्मू एंड कश्मीर को छोड़ करके, क्योंकि जब से हमारे पास रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आ गया जम्मू कश्मीर का, तब से हमारा पूरा एक्ट पूरे संपूर्ण भारत पर लागू होने लगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करते हैं, under the sexual harassment of women at work place prohibition act 2013 Any woman shall be considered as an aggrieved woman only when she is of the following age. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत कोई महिला तभी व्यथित महिला कहलाएगी जब वो निम्न आयु की होगी। अब एज के बारे में पूछ रहा है कि किस एज की होनी चाहिए, तो दोस्तों वो एनी एज की होनी चाहिए, किसी भी एज की। इसमें एज के बारे में कोई रिकॉग्नाइजेशन नहीं दिया गया कि नहीं वो 18 साल की होनी चाहिए, वो 21 साल की होनी चाहिए, वो 16 साल की होनी चाहिए। तो यहाँ पे क्या दिया है, इन एनी एज मीन्स कि किसी भी एज की महिला हो सकती है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ को देखिए, under the sexual harassment of women at work place prohibition and act 2013 and aggrieved women means, जो एग्रीव्ड वुमेन होता है उसका मतलब क्या होता है, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत व्यथित महिला से क्या अभिप्रेत है। अब हम किसको कहते हैं कि वो व्यथित महिला है, तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो डी होगा। इसमें कौन कौन आ रहा है, Who at any workplace alleged to have been subjected to any act of sexual harassment by the respondent, जो किसी कार्यस्थल पर प्रत्यर्थी द्वारा लैंगिक उत्पीड़न के किसी कार्य के अधीन रहने का अभिव्यक्त करती है। ठीक, सेकंड में employed in relation to all the dwelling house और हाउसेस, किसी निवास गृह या गृह के संबंध में नियोजित है तो भी वो कर सकती है अगर उसके साथ इस प्रकार का एक्ट हो रहा है, SEXUAL HARASSMENT वर्क हो रहा है तो। और थर्ड में a women of any age, किसी भी उम्र की आयु की महिला ये बता सकती है कि हाँ उसके साथ इस प्रकार का एक्ट कमिट किया गया। Next question, question number fifth देखिए, under the sexual harassment of women at work place prohibition, prohibition, prohibition and, uh, Prohibition Act 2013, any woman shall be considered as the aggrieved woman when she is, कब उसको माना जाएगा dot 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 at the work place में। महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत कोई महिला व्यथित महिला होगी जब वो किसी कार्यस्थल पर डॉट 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 होगी, किस कार्यस्थल पर होगी, तो दोस्तों इसका जो फिफ्थ का करेक्ट आंसर होगा वो सी होगा। या तो वो एम्प्लॉयड होगी, या तो वो एम्प्लॉयड और नॉट एम्प्लॉयड, नियोजित या नियोजित न हो तभी भी उसको माना जाएगा कि हाँ ये वर्क प्लेस पर ही है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं। Under the Sexual Harassment of Women at Workplace Prevention, Prevention Prohibition Act 2013, the term chairperson means, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत अध्यक्ष से अभिप्रेत है। अब what do you mean by अध्यक्ष, अध्यक्ष से क्या अभिप्रेत है, तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर ए होगा, the chairperson of local complaint committee under section 1 of section 7, धारा 7 की उपधारा 1 के अधीन स्थानीय, स्थानीय परिवाद स-, समिति का अध्यक्ष जो होता है उसी को अध्यक्ष के रूप में यहाँ पे जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 7 की बात करते हैं। इसमें देखिए, the notified officer under section 5 of the sexual harassment of women at work place prohibition act 2013 में महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत धारा 5 के अधीन अधिसूचित, अधिसूचित अधिकारी से अभिप्रेत है। अब इससे क्या अभिप्रेत है, तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो बी होगा, डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर मीन्स जिला अधिकारी से इसका अभिप्रेत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा क्वेश्चन नंबर 8 है। यहाँ पे देखिए, the word domestic worker, the word domestic worker under the sexual harassment of women at workplace prohibition act 2013 means such a woman who Work in any household, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत घरेलू अधिकार से ऐसा, ऐसा महिला अभिप्रेत है जो किसी गृह में कार्य करती है। अब किस गृह में कार्य करती है, कहाँ पे कार्य करती है, तो ऑल ऑफ the above इसका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन ए में देख लीजिए क्या लिखा है, फॉर रेमुनरेशन मीन्स कि वो रेमुनरेशन के लिए, मीन्स कि डे बाय डे के सैलरी के लिए, वेजेस के लिए अगर वो काम कर रही है, फॉर कैश और काइंड के लिए, नगद या वस्तु के रूप में पारिश्रमिक पाने के लिए अगर वो काम कर रही है, अगर उसके साथ इस प्रकार का हो रहा है तो उसको डोमेस्टिक वर्क में इंक्लूड किया जाएगा। बी वाले में क्या बता रहा है, एम्प्लॉयड और the temporary permanent time, part time और फुल टाइम बेसिस, अस्थाई और अस्थाई अंशकालीन या पूर्णकालिक आधार पर नियोजित हो, उसको भी डोमेस्टिक वर्कर के अंदर हम लोग इंक्लूड करेंगे। और सी में बता रहा है it does not include female member of the employer, इसमें नियोजक में कुटुंब की कोई सदस्य महिला शामिल नहीं है। तो इन सभी को माना जाएगा कि हाँ ये इस प्रकार का डोमेस्टिक वर्क में ये काम कर रही है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो डी होगा क्वेश्चन नंबर एट का। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की, यहाँ पर दिया है एन इंटरनल कमेटी। अब इंटरनल कमेटी से क्वेश्चन बनता है कि इंटरनल कमेटी क्या होता है। Under the sexual harassment of women at work place prohibition act 2013 means महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत आंतरिक समिति से अभिप्रेत है। अब आंतरिक समिति क्या होता है, कौन आंतरिक समिति बनाता है, तो इसका मतलब होता है इंटरनल कंप्लेंट कमेटी, जो कि कॉन्स्टिट्यूटेड है अंडर सेक्शन नंबर फोर में, धारा चार के अधीन गठित आंतरिक परिवाद समिति को बनाया गया। ये धारा चार से रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए यहाँ पे दिया अ लोकल कमेटी। अभी तक तो आपने दूसरा कमेटी देखिए, अब लोकल कमेटी देखिए। A local committee under the sexual harassment of women at work place prohibition act 2013 में महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत स्थानीय समिति से अभिप्रेत है। अब स्थानीय समिति से क्या अभिप्रेत है, किसको हम लोग स्थानीय समिति मानेंगे, तो इसका करेक्ट आंसर बी होगा, local complaint committee constituted under section six. अब धारा से रिलेटेड क्वेश्चन आ रहा है, मीन्स कि सेक्शन से रिलेटेड अब क्वेश्चन बनने लगे। धारा छह के अधीन गठित स्थानीय परिवाद, परिवाद समिति को हम लोग यहाँ पे लोकल कमेटी के अंदर इंक्लूड करेंगे। क्वेश्चन नंबर 11 की बात करते हैं, द वर्ड मेंबर. यहाँ पे वर्ड मेंबर जब आप डेफिनेशन क्लॉज को पढ़ेंगे तो वहाँ पे सारी जितना भी चीज़ है आपको सब एक एक चीज़ वहाँ पे समझ में आएगा। और मैं इसके, मैंने इसका बेयर एक्ट के साथ मैंने डिटेल एनालिसिस किया है, आप चाहेंगे तो प्ले लिस्ट से उसको वॉच कर सकते हैं। देखिए the word member under section under sexual harassment of women at work place prohibition act 2013 means महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत सदस्य से अभिप्रेत है। दोस्तों जो 11 का आपका करेक्ट आंसर होगा, अब इससे क्या अभिप्रेत है, इसके ऑप्शन को देखिए, जो इसका ऑप्शन वाला होगा ये सी बोथ the above, जो बोथ एबव की बात कर रहा है मीन्स कि ये दोनों होंगे, दोनों में क्या होंगे, पहला a member of internal, internal committee और a member of local committee, ये दोनों लोग होंगे, इसीलिए ये मेंबर की बात कर रहा है। मेंबर की जब बात कर रहा है तो यहाँ पे इंटरनल कमेटी भी मेंबर होगा और लोकल कमेटी का भी मेंबर होगा। तो यहाँ पे जो इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो सी वाला आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करते हैं, presiding officer of the internal complaint committee specify under the sub section two of section number four of the sexual harassment of women at workplace prohibition act 2013 means महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत धारा 4 की उपधारा 2 के अधीन नाम निर्दिष्ट किया गया आंतरिक परिवाद समिति का पीठा पीठासीन अधिकारी से अभिप्रेत है। अब, अब आंतरिक जो कमेटी है, जो इंटरनल कमेटी है, इसका पीठासीन अधिकारी कौन होगा? तो इसका पीठासीन अधिकारी के बारे में बता रहा है कि हाँ, जो इंटरनल कमेटी का अधिकारी होगा उसको प्रिजाइडिंग ऑफिसर के नाम से हम लोग जानेंगे, उसको पीठासीन अधिकारी के नाम से जानेंगे। क्वेश्चन नंबर 13 की बात करते हैं। Under the sexual harassment of women at work place prohibition act 2013, a person against whom the aggravated, aggrava-, aggrieved woman made a, made a complaint under section 9 is meant to। महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत जिसके विरुद्ध व्यथित महिला ने धारा 9 के अधीन कोई परिवाद किया है से अभिप्रेत है। अब इससे क्या अभिप्रेत है? जो 13 नंबर का आपका करेक्ट आंसर है वो सी है। वो किसके द्वारा कर, किसके ऊपर कर सकती है? वो तो रिस्पोंडेंट के ऊपर इस प्रकार का वो कर सकती है। क्वेश्चन नंबर 14 की हम बात करते हैं। Under the Sexual Harassment of Women at Workplace Prohibition Act 2013, the term sexual harassment include one or more unwelcome act. One or more unwelcome act की बात की जा रही है। तो इसका हिंदी में देखिए, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत लैंगिक उत्पीड़न से एक या अधिक निंदनीय कार्य सम्मिलित है। इसमें पहला देखिए, physical touch and take advantages, second damages और रिक्वेस्ट, डिमांड और request of sexual favour of making sexual coloured remark, लैंगिक पक्षकारों की या मांग का अनुरोध या लैंगिक अर्थ वाली टिप्पणी, और सी में शोइंग पोर्नोग्राफी और अनवेलकम फिजिकल, वर्बल और non verbal conduct of the sexual nature. तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो डी होगा। इनमें सभी चीज़ों को शामिल किया गया। अगर इस प्रकार का कोई कर रहा है तो वो माना जाएगा कि उन्होंने sexual harassment of women at work place उन्होंने किया है। ठीक, अब नेक्स्ट देखिए question number 15, any sector related to the workplace under the sexual harassment of women at workplace prohibition act 2013 will come the category of un, unorganised sector if the number of employed worker is. अब यहाँ पे पूछ रहा है कितने नंबर के सदस्य होंगे तो उसको अन, अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर माना जाएगा। महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत तो कोई, कोई सेक्टर किसी कार्यस्थल के संबंध में असंगठित क्षेत्र होगा यदि उसके कार्यक्रमों, उसके, यदि उसके कार्यक्रमों की संख्या मीन्स की जो उसमें कर्मकार हैं, कितने लोग उसमें लगे हैं, कितने से कम होनी चाहिए। तो 15 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो बी होगा, लेस देन 10 मीन्स कि 10 से कम है तो उसे अन और ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर का नाम दिया जाएगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की। 16 में देखिए क्या दे रहा है, under which section of the sexual harassment of women at work place prevention prohibition and redressal act 2013 provide regarding prevention from sexual harassment are laid laid down. किसमें लेड डाउन किया गया? तो महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत लैंगिक उत्पीड़न से निवारण संबंधी प्रावधान किस धारा के अंतर्गत दिया गया? तो 16 नंबर का जो आपका करेक्ट आंसर होगा तो ये अंडर सेक्शन 3 में, मीन्स की धारा 3 में इस बात को बताया गया है। जब आप बेयर एक्ट खोल करके देखेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। The sexual harassment of women at work place prohibition act 2013।
Provided for prevention of sexual harassment of women at place. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 किस स्थान पर महिलाओं के लिए लैंगिक उत्पीड़न से निवारण का प्रावधान करता है? तो जो सेवनटीन का आपका करेक्ट आंसर होगा वो सी आपका करेक्ट आंसर होगा। वर्क प्लेस मीन्स की कार्यस्थल की बात कर रहा है, इस प्रकार का काम अगर कार्यस्थल पर किया जा रहा है तो इसके लिए लाइबल किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 की बात करते हैं। Under the sexual harassment of women at work place prohibition act 2013 the following circumstances among the circumstances if the occur is relation to any act or behaviour of the sexual harassment any amount to the sexual harassment. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत अन्य परिस्थितियों के साथ भी लैंगिक उत्पीड़न के भी मामले का उत्पीड़न के किसी कार्य या आचरण से संबंध में उत्पन्न होने वाली निम्न परिस्थितियों को भी लैंगिक उत्पीड़न में माना जाएगा कि नहीं माना जाएगा। दोस्तों जो 18 वाला होगा आपका, इसका correct answer all of the above होगा, मीन्स कि डी वाला इसका करेक्ट आंसर होगा। पहले में क्या बताया जा रहा है, इम्प्लाइड और explied promise of preferential treatment is employment determination terminated of present और फ्यूचर डेवलपमेंट एम्प्लॉयमेंट स्टेटस। नियोजन में अधिमानी व्यवहार, अधिकारी व्यवहार का वर्तमान या भावी नियोजन की परिस्थिति के बारे में बारे में अंतर्निहित या स्पष्ट वचन देना। सेकंड में इंटरफेरेंस विथ हर वर्क और क्रिएटिंग एन इंटरमीडिएटरी इन और ऑफेंसिव ऑफेंसिव और hostile work environmental for her, उसके कार्य में हस्तक्षेप करना या उसके लिए अभित्रास समय या अपराधी या शत्रुतापूर्व कार्य कार्य वातावरण सृजित करना। और सी में बताया रहा है humiliating treatment like to affect her health और सेफ्टी, उसके स्वास्थ्य सुरक्षा के लिए प्रभावी कर सकने वाले अपमानजनक आचरण का प्रयोग करना। तो ये ऑल ऑफ the above इसका करेक्ट आंसर होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19 है। यहाँ पे देखिए, under which section of the sexual harassment sexual harassment of women at work place prohibition act 2013 provided residing regarding constitution of internal complaint committee. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत आंतरिक परिवाद समिति का गठन संबंधित प्रावधान किस धारा के अंतर्गत किया गया है? तो 19 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो सी आपका करेक्ट आंसर होगा। अंडर सेक्शन 4 धारा 4 के अंतर्गत ये प्रावधान किया गया। क्वेश्चन नंबर 20 की बात करते हैं। Under the sexual harassment of women at work place prohibition act 2013 who will constitute an internal committee internal complaint committee by a written order at any work place. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत किसी कार्यस्थल में लिखित आदेश द्वारा आंतरिक परिवाद समिति नाम समिति नाम समिति का गठन करेगा। तो दोस्तों ये 20 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो यहाँ पे सी होगा। यहाँ पे एम्प्लॉयर मीन्स कि नियोजक के द्वारा ये कार्य किया जाएगा। नियोजक का क्या करेगा, वही इंटरनल कंप्लेंट कमेटी का गठन करेगा। ये हर प्रतिष्ठान में होता है, हर एस्टेब्लिशमेंट में होता है इंटरनल कंप्लेंट कमेटी। 21 की बात करते हैं, who will be the presiding officer in the internal complaint committee under the sexual harassment of women at workplace prohibition act 2013। महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत आंतरिक परिवाद समिति में पीठासीन अधिकारी होगा। अब 21 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा, इसका पीठासीन अधिकारी कौन होगा? तो इसका जो पीठासीन अधिकारी होगा एम्प्लॉयड वुमेन और सीनियर लेवल, वरिष्ठ स्तरीय की नियोजित महिला इसकी क्या होगी, अधिकारी मानी जाएगी। क्वेश्चन नंबर 22 की हम बात करते हैं। यहाँ पर देखिए, under the SEXUAL HARASSMENT OF WOMEN AT WORKPLACE PROHIBITION ACT 2013, how many employee member will be there in the internal complaint committee who possess knowledge about the law और have experience of social reform और who are who are preferentially committed towards the women, women problem। महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत आंतरिक परिवाद समिति में महिलाओं की समस्या के प्रति अधिमानी रूप से प्रति, प्रतिबद्ध या समाज सुधार का अनुभव या विधि का ज्ञान रखने वाली कितनी कर्मचारी इसमें होनी चाहिए। तो दोस्तों 22 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो बी, बी आपका करेक्ट आंसर होगा, not less than two, means कि दो से अन्यून नहीं होनी चाहिए, इसमें दो महिलाएं तो होनी ही चाहिए। क्वेश्चन नंबर 23 की बात करते हैं। Under the SEXUAL HARASSMENT OF WOMEN AT WORKPLACE PROHIBITION ACT 2013, the member of the internal committee who is committed to, who is committed to the problem of women और is well, well conversion, con-, conversant with issue relating to the SEXUAL HARASSMENT should be, should be from the area। महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत समिति, समिति में एक सदस्य जो महिला की सदस्यता के प्रति प्रतिबद्ध है या लैंगिक उत्पीड़न से संबंधित मुद्दों से परिचित है किसी क्षेत्र में होगी, वो किस क्षेत्र में होगी? तो 23 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो बी आपका करेक्ट आंसर होगा। A non governmental organisation association की बात कर रहा है, गैर सरकारी संगठन या संगमों में, संगमों से रिलेटेड ये बात कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 24 की बात करते हैं। Under, under the SEXUAL HARASSMENT OF WOMEN AT WORKPLACE PROHIBITION ACT 2013, how many women, how many women member will be there in the total nominated member of the internal complaint committee। महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत आंतरिक परिवाद समिति में नाम निर्दिष्ट सदस्यों में से कितनी महिलाएं सदस्य होंगी? तो जो 24 का आपका करेक्ट आंसर होगा वो बी आपका करेक्ट आंसर होगा, एटलीस्ट हाफ मेंबर, कम से कम आधे सदस्य तो उसमें महिलाएं होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 25 की बात करते हैं। Under the SEXUAL HARASSMENT OF WOMEN AT WORKPLACE PROHIBITION ACT 2013, how many much time period the presiding officer and the member of the internal complaint committee shall hold office from the date of the nomination। महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंत-, के अंतर्गत आंतरिक परिवाद समिति का पीठासीन अधिकारी और सदस्य नाम निर्देशित से, निर्देशन से कितनी अवधि अवधि तक पद धारण कर सकता है? तो जो दोस्तों 25 का आपका करेक्ट आंसर होगा वो ए वाला होगा, not more than 3 year. यहाँ पे 3 साल से ज़्यादा कोई भी अपने पद पर एक बार में अगर नियुक्त किया जाता है तो 3 साल से ज़्यादा नहीं रहेगा। Next question, under the sexual harassment of women at workplace act, workplace prohibition act 2013, what is the false regarding ground of the dismissal of the president and the member of the internal complaint committee? महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत आंतरिक परिवाद समिति का सदस्य व सदस्यों के पद से हटाए जाने के अपराधों के संबंध में क्या बातें असत्य हैं? अब देखिए यहाँ पे निगेटिव क्वेश्चन पूछा है कि क्या बातें असत्य कह रहा है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ए वाला ही होगा। He violate the provision of section 14, वह धारा 14 के उपबंधों का उल्लंघन करता हो। निगेटिव क्वेश्चन पूछ रहा है, इसीलिए यहाँ पे इसका ये वाला करेक्ट आंसर हो रहा है। ठीक, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की। देखिए, in which section under the sexual harassment of women at workplace prohibition act 2013 providing provision provisions regarding notification of district officers, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत जिला अधिकारी की अधिसूचना संबंधित प्रावधान किस धारा के अंतर्गत ये दिया हुआ है? तो दोस्तों जो 27 का आपका करेक्ट आंसर होगा वो बी होगा, अंडर सेक्शन 5, मीन्स कि ये धारा 5 के अंतर्गत ये बात बताई गई है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 28 देखिए, 28 में क्या बात कर रहा है, for using the power, for using the power specified under the sexual harassment of women at workplace prohibition act 2013 who will issue notification as a district officer. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अधीन शक्तियों का प्रयोग करने हेतु कौन जिला अधिकारी के रूप में अधिसूचना जारी करेगा? तो 28 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो ए वाला आपका करेक्ट आंसर होगा, वो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट के द्वारा ये किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29 की बात करते हैं। Under the sexual harassment of women at workplace prohibition act 2013, how who may be, who may be notified as a district officer by the appropriate government. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत समुचित सरकार किसे, किसे जिला अधिकारी के रूप में अधिसूचित किया जाएगा? तो 29 का जो दोस्तों आपका करेक्ट आंसर होगा वो डी आपका करेक्ट आंसर होगा, एनी ऑफ the above. इसमें से जो ऊपर दिया है इसमें से कोई भी हो सकता है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हो सकता है, कलेक्टर हो सकता है और डिप्टी कलेक्टर हो सकता है, कोई भी लोग इसमें से हो सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन 30 देखिए, in which section of the sexual harassment of women at workplace prohibition act 2013 provisions regarding constitution of local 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 committee and its jurisdiction are prescribed. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत स्थानीय समिति का गठन और उसकी अधिकारिता संबंधी संबंध प्रावधान किस धारा के अंतर्गत ये दोस्तों किया गया? तो जो 30 है, 30 का आपका करेक्ट आंसर सी है, अंडर सेक्शन 6 धारा 6 के अंतर्गत किया गया है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फर्स्ट की। देखिए थोड़ा सा ब्लर आ गया लेकिन मैं पढ़ के आपको बता रहा हूँ, आपको समझ में आ जाएगा मैं उम्मीद करता हूँ। Under the sexual harassment of women at workplace prohibition act 2013 the formation of local complaint committee shall be done for what. महिलाओं को कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत स्थानीय समिति का गठन किस हेतु किया जाएगा? जो स्थानीय समिति होगा उसका किस लिए गठन किया जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, for receiving complaint regarding SEXUAL HARASSMENT, लैंगिक उत्पीड़न के लिए प्रवा-, परिवाद ग्रहण करने हेतु इसको क्या किया जाएगा, इसको बनाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 32 की बात करते हैं, under the SEXUAL HARASSMENT of WOMEN at WORKPLACE Prohibition Act 2013 who will be constitute the local, local committee. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत स्थानीय समिति का गठन किसके द्वारा किया जाता है? तो जो 32 का आपका करेक्ट आंसर होगा वो डी होगा, बाय द डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर के द्वारा, मीन्स कि जिला अधिकारी के द्वारा ये कार्य किया जाता है, उनके द्वारा ही नियुक्त किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 33 की बात करते हैं, in which district local committee shall be constituted under the SEXUAL HARASSMENT of WOMEN at WORKPLACE Prohibition Act 2013। महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत स्थानीय समिति का गठन किस जिले में किया जाएगा? अब किस जिले में किया जाएगा? 33 का जो आपका दोस्तों करेक्ट आंसर होगा वो सी होगा, both of the above. Means कि ए वाले ऑप्शन में देखिए क्या दे रहा है, in whose establishment where no internal committee has been form, formed due to the employee, employees number less than 10। अगर वहाँ पे 10 से कम है तो, तो नहीं किया गया, तब इसके लिए फॉर्म किया जाएगा। और बी में दे रहा है the complaint is itself against the employer, परिवाद स्वयं नियोजक के विरुद्ध है, तब इस प्रकार के लिए वो किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 34 को यहाँ पे रीड करते हैं, under the SEXUAL HARASSMENT of WOMEN at WORKPLACE Prohibition Act 2013 the district magistrate shall designated a nodal officer from receiving complaint in the tribunal areas and sending it to the local committee within the period of. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत जिला अधिकारी जनजातीय, जनजातीय क्षेत्र में परिवाद ग्रहण करने के लिए और कितनी अवधि के भीतर स्थानीय समिति को भोजन के लिए नोडल अधिकारी भेजने के लिए नोडल अधिकारी अभिप्रेत अभिभूत करेगा। तो दोस्तों जो 34 का आपका करेक्ट आंसर होगा वो आपका बी वाला करेक्ट आंसर यहाँ पे होने वाला है। अब यहाँ पे ऑप्शन इसका देख लीजिए, मीन्स कि 7 दिन के अंदर उनको भेजना जरूरी है, 7 दिन की अवधि के भीतर ही भेजना जरूरी है। क्वेश्चन नंबर 35 देखिए, Under the SEXUAL HARASSMENT of WOMEN at WORKPLACE Prohibition Act 2013, the jurisdiction of local, local committee extended upon up to. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत स्थानीय समिति का विस्तार है। जो स्थानीय समिति है उसका कहाँ तक विस्तार है? तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो डी होगा, to the area of the district where it is constituted, जिले के उन क्षेत्रों पर जहाँ वह गठित की गई हो यहीं पे इसका है। क्वेश्चन नंबर 36 की हम बात करते हैं, under the SEXUAL HARASSMENT of WOMEN at WORKPLACE Prohibition Act 2013, the presiding officer of the member and the local complaint committee shall be hold office, mm, shall ho-, shall hold office for how many, how much period. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत स्थानीय समिति का पीठासीन अधिकारी और सदस्य नाम निर्देशन निर्देशन से कितनी अवधि तक पद वो धारण करके रखेगा। तो 36 का जो आपका करेक्ट आंसर है वो ए वाला है, not more than 3 year. आपने पीछे भी ये क्वेश्चन देखा था कि 3 साल से वो ज़्यादा नहीं रह सकते। दोस्तों इसको मैं इसलिए ज़्यादा एलिबरेट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी ही अपने एक वीडियो में उसको पूरा एलिबरेट करके पूरा डिटेल में एनालिसिस किया है। तो अब ये एमसीक्यू सेशन चल रहा है, तो एमसीक्यू के तरह से ही मैं इसको डील करना चाहता हूँ कि हाँ ये लगे कि हाँ आप एमसीक्यू कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 37 को देखते हैं। Under the SEXUAL HARASSMENT OF WOMEN AT WORKPLACE Prohibition Act 2013 provisions regarding grant and audit are laid in which section. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत अनुदान और संपरीक्षा संबंधी प्रावधान किस धारा के अंतर्गत किया गया? तो दोस्तों 37 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो बी होगा, अंडर सेक्शन 8 मीन्स धारा के 8 के अंतर्गत ये प्रावधान किया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 38 देखते हैं। Under section 8 of the SEXUAL HARASSMENT OF WOMEN AT WORKPLACE Prohibition Act 2013 account shall be maintain and audit in which order. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 की धारा 8 के अंतर्गत लेखाओं को किस रीति में रखा और संप्रेक्षित किया जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर 38 का आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे दोस्तों डी हो जाएगा। Which is prescribed constituted within the account general of state. जिस प्रकार से राज्य सरकार विहित करेगी उसी, उसी पराम-, उसी अनुसार आपको महालेखाकार परामर्श में विहित की जाएगी, ये बात बताई जा रही है। क्वेश्चन नंबर 39 की बात करते हैं। Under which section of the SEXUAL HARASSMENT OF WOMEN AT WORKPLACE Prohibition Act 2013 provisions regarding complaint of SEXUAL HARASSMENT have been laid down. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत लैंगिक उत्पीड़न का परिवाद संबंधी प्रावधान किस धारा के अंतर्गत किया गया? तो दोस्तों 39 का आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा, अंडर सेक्शन 9 धारा 9 के अंतर्गत ये प्रावधान किया गया। क्वेश्चन नंबर 40 देखते हैं। Under the SEXUAL HARASSMENT OF WOMEN AT WORKPLACE Prohibition Act 2013 who will file complaint. अब फाइल कंप्लेंट कौन कर सकता है? इसके क-, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत परिवाद किसके द्वारा किया जाएगा? तो 40 का जो आपका करेक्ट आंसर दोस्तों होगा वो ए वाला आपका करेक्ट आंसर होगा, बाई एग्रीव्ड वुमेन मीन्स की व्यथित महिला के द्वारा कंप्लेंट किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 41 की हम बात करते हैं। Under the SEXUAL HARASSMENT OF WOMEN AT WORKPLACE Prevention Prohibition and Redressal Act 2013, the aggrieved woman shall file complaint of SEXUAL HARASSMENT within how many time of incident incident. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत व्यथित महिला द्वारा लैंगिक उत्पीड़न की घटना की तारीख से कितनी अवधि के भीतर परिवाद की जा सकती है? तो 41 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो डी आपका करेक्ट आंसर होने वाला है। तो डी में क्या बता रहा है? Both A and B, A और बी की बात कर रहा है। ए में क्या दिया है? विद इन 3 मंथ, 3 महीने के भीतर करना चाहिए, और within 3 month from the date of the last incident in case Of occurrence of series of such incident. श्रृंखलाबद्ध घटनाओं की दशा में अंतिम घटना की तारीख से तीन मास के भीतर कंप्लेंट करना आपको अनिवार्य है, तभी आपके कंप्लेंट को सुना जाएगा, अन्यथा नहीं सुना जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेकंड की बात करते हैं। इसमें देखिए under section nine of the sexual harassment of women at work place prohibition act 2013 a written complaint shall be made to. Written complaint किसको दिया जाएगा? महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 की धारा 9 के अंतर्गत लिखित परिवाद किसको दिया, दिया जाएगा? तो ये भी दोनों लोगों को दिया जाएगा, एक इंटरनल कंप्लेंट कमेटी को दिया जाएगा और लोकल कमेटी को दिया जाएगा। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को यहाँ पे नहीं दिया जाएगा। तो 42 का जो भी आपका करेक्ट आंसर होने वाला है वो डी ही है correct answer. Question number forty third देखिए, under the sexual harassment of women at work place prohibition act 2013 in case of aggrieved women being physically और मेंटली, अब आगे देखते हैं, फिजिकली और मेंटली इनकैपेबल, इनकैपेबल और because, और because of her, her death not being able to file, to file complaint, who shall file complaint on her behalf. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत व्यथित महिला के शारीरिक या मानसिक असमर्थता या मृत्यु के कारण या अन्यथा परिवाद करने में असमर्थ होने पर उसकी ओर से किसके द्वारा परिवाद किया जाएगा? तो जो फोर्टी थर्ड नंबर का है आपका करेक्ट आंसर, ये ए वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा, by her legal, legal heir और प्रिस्क्राइब्ड पर्सन, उसके विधिक वारिस या, या विहित व्यक्ति के द्वारा यहाँ पे कंप्लेंट किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 44 को यहाँ पे हम डील कर रहे हैं। अब देखिए under which section, under which sexual, under the, under the sexual harassment of women at work place prohibition act 2013 provision regarding conciliation, means की सुलह करने के लिए कहाँ पे बताया गया है, अंडर which section. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत सुलह संबंधी प्रावधान किस धारा में दिया गया है? तो सुलह किस धारा में हो सकता है? अंडर सेक्शन 10। आपको लर्न करके रखना पड़ेगा कि धारा 10 में सुलह करने की बात की जाती है, किस में? SEXUAL HARASSMENT में अगर सुलह समझौता की बात होती है तो धारा 10 में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 45 देखते हैं, under the sexual harassment of women at work place prohibition act 2013 who will initiate step for reaching a conciliation between the aggrieved woman and the respondent. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत सुलह के माध्यम से व्यथित महिला एवं प्रत्यर्थी के बीच किसके द्वारा मामले का समाधान करने का उपाय किया जाएगा? तो 45 का आपका करेक्ट आंसर होगा वो ए होगा, वो इंटरनल कमेटी और लोकल कमेटी, आंतरिक समिति और अस्थायी समिति के द्वारा ये उसका सुलह समझौता कराने का प्रयास किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 46 देखिए, under the sexual harassment of women at work place prohibition act 2013 which of the following is not true regarding conciliation. यहाँ पे not true, negative question देखिए, not true. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत सुलह के संबंध में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? तो 46 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो आपका डी वाला करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पे conciliation shall be done on the basis of the monthly settlement.
मॉनेटरी सेटलमेंट, तो ये गलत है, ये मॉनेटरी सेटलमेंट के लिए नहीं किया जा सकता। ये देखिए, conciliation shall be done prior in the, in the intention of inquiry under section 11. Conciliation shall be done on request of the aggrieved woman. Conciliation shall be done by the internal complaint और लोकल कमेटी के द्वारा, इन लोगों के द्वारा कराया जाएगा। ये डी वाले हैं, ये गलत हमारे साबित हो रहा है। क्वेश्चन नंबर 47 की बात करते हैं। To whom, to whom the intention, to whom the internal committee और local committee refer the cases for taking action where a settlement has been arrived on the basis of the conciliation under the SEXUAL HARASSMENT OF WOMEN AT WORKPLACE Prohibition Act 2013। महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत जहां सुलह के आधार पर समाधान हो जाता है, वहां आंतरिक समिति या स्थानीय समिति कार्यवाही करने के लिए मामला को किसके पास भेजेंगी? तो जो 47 का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा, both B and A means कि डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर के पास और एम्प्लॉयर के पास भेजेंगे, स्टेट गवर्नमेंट के पास नहीं भेजा जाएगा। आप यहाँ पे इंटरप्रिटेशन करके भी इसका आंसर निकाल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 48 की बात करते हैं। Under the SEXUAL HARASSMENT OF WOMEN AT WORKPLACE Prohibition Act 2030 where the internal internal committee और local committee upon inquiry prima facie satisfy that the case exist, exist then to who he make complaint under section 509 of the Indian Penal Code. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के के अंतर्गत जहां आंतरिक समिति या स्थानीय समिति की जांच की कार्यवाही में प्रथम दृष्टया समाधान होता है कि मामला विद्यमान है तो भारतीय दंड संहिता धारा 509 के अधीन परिवाद किसको भेजा जाएगा? जो कंप्लेंट होगा वो किसको भेज दिया जाएगा? तो वो पुलिस के पास कंप्लेंट भेज दिया जाएगा। अगर वो मामला 509 का हो जाता है तो कंप्लेंट जाएगा डायरेक्ट पुलिस ऑफिसर के पास जाएगा और इस पर एफ आई आर की लॉजिंग होगी। क्वेश्चन नंबर 49 की बात करते हैं। Under sub section 1 of section 11 of the SEXUAL HARASSMENT OF WOMEN AT WORKPLACE Prohibition Act 2013 the complaint shall be sent to the police within how many days from the date of prima facie prima facie solution. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत धारा 11 की उपधारा 1 के अधीन पुलिस को परिवाद प्रथम दृष्टया समाधान होने के कितने दिन के भीतर भेजा जाएगा? तो 49 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो बी होगा। यहाँ पे 7 दिन के भीतर भेजना अनिवार्य है। क्वेश्चन नंबर 15 देखिए, 50 देखिए, यहाँ पे डेज से जो क्वेश्चन पूछ रहा है, जो पनिशमेंट से क्वेश्चन पूछ रहा है, किसको भेजा जाएगा, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। Under section 11 of the SEXUAL HARASSMENT OF the WOMEN AT WORKPLACE Prohibition Act 2013 inquiry shall be completed within how many days. अब इंक्वायरी को कितने दिनों के अंदर इनको करना होगा? तो यहाँ पे 90 डेज का प्रोविजन दिया है, नाइन, 90 दिन के भीतर इनको इंक्वायरी कर लेना है। क्वेश्चन नंबर 51 की बात करते हैं। Under the SEXUAL HARASSMENT OF WOMEN AT WORKPLACE Prohibition Act 2013 what is not true regarding the recommendations made to the employer और इंटरनल कमेटी और local committee on the request of the aggrieved women. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत व्यथित महिला से अनुरोध। अब क्या अनुरोध कह रहा है? अनुरोध पर आंतरिक पर आंतरिक समिति या स्थानीय समिति का स्थानीय समिति तथा नियोजन द्वारा की गई सिफारिश के संबंध में क्या की जा सकती है? तो 51 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा बी होगा, transfer the aggrieved women in some other, other work place. व्यथित महिला को किसी अन्य कार्य क्षेत्र पे मीन्स उसका ट्रांसफर किया जा सकता है अगर इस प्रकार का कंडीशन बनता है। 52 को देखिए, under the SEXUAL HARASSMENT OF WOMEN AT WORKPLACE PROHIBITION ACT 2013 on complaint of inquiry to whom the internal complaint the internal committee और local committee will send the report to the conclusion. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत जांच पूरी होने पर आंतरिक समिति या स्थानीय समिति अपने निष्कर्षण की एक रिपोर्ट किसके उपलब्ध कराएगी? तो जो 52 का आपका करेक्ट आंसर होगा वो डी आपका करेक्ट आंसर होगा, बोथ ए एंड बी की बात कर रहा है। टू द एम्प्लॉयर और district officer, to the concerned parties, इन्हीं लोगों को कराया जाएगा, अन्यथा किसी को नहीं। क्वेश्चन नंबर 53 को बात करते हैं। फिफ्टी थर्ड में देखिए, under the SEXUAL HARASSMENT OF WOMEN AT WORKPLACE PROHIBITION ACT 2013 the report of the inquiry shall be made available within how many days. तो यहाँ पे जो फिफ्टी थर्ड का जो आपका करेक्ट आंसर होने वाला है, फिफ्टी थर्ड का ए वाला यहाँ पे करेक्ट आंसर है, मीन्स कि 10 दिन के भीतर ये कराने का कोशिश किया जाएगा। अब यहाँ पे हम देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 54 को, under the SEXUAL HARASSMENT OF WOMEN AT WORKPLACE PROHIBITION ACT 2013 the employer और district officer shall act within how many, how many days after receiving the recommendations. 54 का दोस्तों आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका यहाँ पे बी वाला करेक्ट आंसर होने वाला है, मीन्स कि 60 डेज, 60 दिन के अंदर उसको किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 55 को देखते हैं, under the SEXUAL HARASSMENT OF WOMEN AT WORKPLACE PROHIBITION ACT 2013 provision regarding penalty of false और malicious complaint and false evidence are made which section. अगर इस प्रकार का फॉल्स, अ, एविडेंस दिया जा रहा है, अगर फॉल्स कंप्लेंट किया जा रहा है तो इसमें किसको पनिशेबल किया जाएगा? अंडर सेक्शन 14 धारा 14 के अंतर्गत उसको पनिश किया जाएगा। महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत मिथ्या या दोषपूर्ण परिवाद या मिथ्या साक्ष्य देने के लिए दंड के संबंध किया गया है। तो धारा 14 में ये बताया गया कि धारा 14 में अगर इस प्रकार का आपने साक्ष्य दिया है, इस प्रकार का आपने कंप्लेंट किया है, तो धारा 14 में आपके ऊपर पनिशमेंट इंपोज किया जाएगा बाय the law के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 56 की बात करते हैं, under the SEXUAL HARASSMENT OF WOMEN AT WORKPLACE PROHIBITION ACT 2013 where mere intelligible to to substantiate a complaint to provide adequate proof heard to attract action against the complainant. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत क्या किसी परिवाद को सिद्ध करने या पर्याप्त सबूत उपलब्ध कराने मात्र में असमर्थता परिवादकर्ता के विरुद्ध मिथ्या या दोषपूर्ण परिवाद या मिथ्या साक्ष्य देने में कार्यवाही करने के लिए आकर्षित करेगा? तो यहाँ पे 56 का आपका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, नो, यहाँ पे इस प्रकार का कुछ नहीं किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 57 को देखते हैं, under the SEXUAL HARASSMENT OF WOMEN WOMEN at WORKPLACE Act, Workplace Prohibition Act 2013 by the whom the malicious intention shall be established after an inquiry in accordance with the procedure, procedure prescribed before Any action in recommended. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत किसी कार्यवाही की, किसी कार्यवाही की सिफारिश किए जाने से पूर्व विवाहित प्रक्रिया, विहित प्रक्रिया के अनुसार कार्यवाही किए जाने के पश्चात किसी द्वारा द्वेषपूर्ण आशय सिद्ध किया जाएगा। अब किसके द्वारा इस प्रकार का आशय सिद्ध किया जाएगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा सी होगा, बाय the complainant, परिवादकर्ता के द्वारा ये इस प्रकार का कार्य किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 58 की बात करते हैं। Under section, under the section 15 of the Sexual Harassment of Women at Workplace Prohibition Act 2013, who shall determine com-, compensation? महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 की धारा 15 के अंतर्गत प्रतिकर की, प्रतिकर का अवधारणा किसके द्वारा किया जाएगा? तो 58 का यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा, इंटरनल कंप्लेंट कमेटी और लोकल कंप्लेंट कमेटी को ये किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 59 देखते हैं। Under the section, under the section 15 of the Sexual Harassment of Women at Workplace Prohibition Act 2013, what things shall be taken into consideration in determining compensation? महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 की किस धारा की 2013 की धारा 15 के अंतर्गत प्रतिकर का अवधारण करने में कितनी, कितनी बातों का ध्यान में रखा जाएगा, किस किस बातों का ध्यान में रखा जाएगा? क्वेश्चन नंबर 59 का दोस्तों जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो डी आपका करेक्ट आंसर होगा, ऑल ऑफ द एबव यहाँ पे होगा। The mental, the mental trauma pain, suffering, suffering and emotional distress, loss, loss into the career opportunity caused to aggrieved women. व्यथित महिला को पहुंचाए गए मानसिक आघात, पीड़ा, यातना या भावनात्मक कष्ट, विकृति के, अ, के अवसर की हानि। यहाँ पे फिर सेकंड में दे रहा है medical expenses incurred by the victim from the physical और, अ, psychiatric treatment in the income of financial status of the respondent. पीड़ित द्वारा शारीरिक या मानसिक चिकित्सीय उपचार में उपगत व्यय एवं प्रत्यर्थी की आय और वित्तीय परिस्थिति को देखा जाएगा। यहाँ पे सी देख रहा है payment in lump sum, lump sum और, और इन द इंस्टॉलमेंट, एक मुश्त या किस्तों में उसको मुआवजा देने की बात की जा रही है। क्वेश्चन नंबर 60 की बात करना है, under the Sexual Harassment of Women at Workplace Prohibition Act 2013 the provision regarding penalty for publication, publication or making known the consent of complaint, complaint and inquiry, inquiry proceedings are incorporated under which section? महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत परिवाद की अंतर्वस्तु और जांच कार्यवाहियों में प्रकाशन को, प्रकाशन को सार्वजनिक, सार्वजनिक करने की सस्ती संबंधी, सम-, संबंधी उपबंध किस धारा के अंतर्गत किया गया? तो जो 60 नंबर का क्वेश्चन है इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो बी आपका करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पे धारा 17 के अंतर्गत ये बातें बताई गई हैं। क्वेश्चन नंबर 61 की हम बात करते हैं, under the Sexual Harassment of Women at Workplace Prohibition Act 2013 provision relating to appeal. अब अपील के बारे में कहा, appeal are laid under which section? महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत, के अंतर्गत अपील संबंधी प्रावधान कहाँ दिया गया है? तो 61 में आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो सी होगा। धारा 18 में सेक्शन 18 में आप अपील कर सकते हैं। किससे related? The Sexual Harassment of Women at Workplace जब हुआ है तब।
क्वेश्चन नंबर 62 देखिए, under section 13 of the sexual harassment of women at work place prohibition act 2013 before whom और where the appeal may be lie of the aggrieved person. Aggrieved person महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 की धारा 13 के अंतर्गत व्यथित व्यक्ति द्वारा अपील कहाँ की जाएगी। अब अपील होगा तो जगह भी तो होना चाहिए कि अपील कहाँ किया जाएगा, तो डी इसका करेक्ट आंसर होगा। ए और बी की बात कर रहा है, ए में कह रहा है the to court और tribunal as per the service rule, सेवा नियमों के अनुसार न्यायालय के अधिकरण को, और सेकंड कह रहा है where no service rule exist in such manner as may be prescribed, सेवा नियम विद्यमान न होने पर ऐसी रीति जो विहित की गई हो उसमें आप जाकर के वहाँ पे आप अपील कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, 63 को यहाँ पे डील करते हैं। Under section 18 of the sexual harassment of women at work place prohibition act 2013 and appeal shall be filed made within how many days from the, from the recommendation. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 की धारा 18 के अंतर्गत अपील सिफारिश के कितने दिनों के भीतर की जा सकती है। तो 63 का जो आपका करेक्ट आंसर होने वाला है वो यहाँ पे डी वाला आपका करेक्ट आंसर होगा, 90 दिनों के भीतर ये किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 64 देखते हैं। Under which section of the Sexual Harassment of Women at Workplace Prohibition Act 2013 provi-, provision, provisions regarding duties of employment की बात कर रहा है। Duties of employer are provided. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत नियोजक के कर्तव्य संबंधी उपबंध किस धारा के अंतर्गत है। जो ये 64 नंबर का आपका क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर डी होगा, धारा 19 के अंतर्गत इस प्रकार का कार्य किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 65 देखते हैं। Under which section of the sexual harassment of women at work place prohibition act 2013 provision related to duties and power of the district officer are provided. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत जिला अधिकारी के कर्तव्य और शक्तियां संबंधी उपबंध किस धारा के अंतर्गत दिया गया है। तो 65 का करेक्ट आंसर होगा बी होगा, धारा 20 के अंतर्गत ये बात किया गया है। क्वेश्चन नंबर 66 की बात करते हैं। Under section 18 of the sexual harassment of women at work place prohibition act 2013 the prescribed duties and power of the district magistrate और महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 की धारा 20 के अंतर्गत जिला अधिकारी के कर्तव्य एवं शक्तियां होंगी। अब जिला अधिकारी का क्या कर्तव्य होगा, क्या शक्तियां होगा, इसकी बात सी में बताया जा रहा है, बोथ ए एंड बी में। ए में क्या होगा, monitoring the timely submission of the report of the local, local committee, स्थानीय समिति द्वारा रिपोर्टों के समय समय पर दिए जाने की मॉनिटरिंग करना, ये किसका काम होगा, ये जिला मजिस्ट्रेट का काम होगा। इस प्रकार से वो करते रहेंगे। बी में कर रहा है to take measure for employing non government organisation N G Os creating awareness on sexual harassment and the right, right of the women. लैंगिक, लैंगिक उत्पीड़न एवं महिला अधिकारियों के संबंध में जागरूकता हेतु गैर सरकारी संगठनों को लगाने, लाने का उपाय करेगा, इनके द्वारा किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 67 की हम बात करते हैं।
Under section 21 of the sexual harassment of the women Women at Workplace Prohibition Act 2013, the internal और local committee shall present their annual report. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 की धारा 21 के अंतर्गत आंतरिक या स्थानीय समिति अपनी वार्षिक रिपोर्ट प्रस्तुत करती है। तो 67 का आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो डी होगा। बोथ ए एंड बी की बात करता है, एम्प्लॉयर को और डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को यहाँ पे किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 68 की बात करते हैं। Under section 23 of the sexual harassment of women at work place prohibition act 2013, monitoring of implementation of the act and data and data relating to the dispose of all the cases shall be kept by। अब इसका आप हिंदी का देख लीजिए। सिक्सटी एट, महिलाओं का कार्यस्थल, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 की धारा 23 के अंतर्गत अधिनियम के कार्यान्वयन, कार्यान्वयन की मॉनिटरिंग और निपटाए गए सभी मामलों में संबंधित डाटा किसके द्वारा लिए जाएंगे। तो जो 68 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो सी आपका करेक्ट आंसर होगा। ये अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट के द्वारा मीन्स कि समुचित सरकार के द्वारा इस प्रकार का कार्य किया जाएगा। Question number 69, under the sexual harassment of women at work place prevention, uh, prohibition and redressal act 2013, provision relating to the seeking information and power of inspections of record and land under which section. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत सूचना मांगने और अभिलेखों का निरीक्षण करने की शक्ति संबंधी उपबंध किस धारा के अंतर्गत दिया है। तो 69 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे बी वाला करेक्ट आंसर होगा, ये धारा 25 के अंतर्गत इस तरह की बात की गई है। क्वेश्चन नंबर 70 की बात करते हैं। Under the sexual harassment of women at work place prohibition, uh, prohibition, uh, prevention prohibition and redressal act 2013, the provision relating to the penalty for non complaint of provisions of the act for providing under which section. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत अधिनियम के उपबंधों के अनुपालन के लिए सस्ती मीन्स की दंड पनिशमेंट संबंधी उपबंध किस धारा में दिया गया। तो 70 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो सी होगा। धारा 26 में यहाँ पे पनिशमेंट के बारे में बताया हुआ गया है। क्वेश्चन नंबर 70 की, 71 की हम बात करते हैं। Under section 26 of the Sexual Harassment of the Women at Workplace Prohibition Act 2013, the employer shall be liable, liable for which penalty. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 की धारा 26 के अंतर्गत नियोजक की नियोजक किस सस्ती द्वारा, अ, का दायी की दायी होगा, मतलब उसके ऊपर किस प्रकार का पनिशमेंट इंपोज किया जाएगा। 71 का कम, ऑप्शन सी होगा। A fine which may be extended to rupees fifty thousand, जुर्माना जो पचास हजार रुपये तक का हो सकेगा, इस प्रकार का उसके ऊपर पनिशमेंट इंपोज किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 72 देखिए, under the sexual harassment of women at work place prohibition act 2013, if any employer have, have been previously convicted again convicted then he shall be liable for the penalty. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत कोई नियोजक पूर्व दोष सिद्धि की दशा में पुनः दोष सिद्धि ठहराया जाता है तो वह किस, उम, सस्ती से मीन्स किस प्रकार के दंड से उसको पनिश किया जाएगा। तो जो 72 का आपका करेक्ट आंसर होगा वो सी होगा। Twice punishment which has been imposed on the first, पहली दोष सिद्धि पर अधिरोपित दंड के दोगुने दंड से उसको क्या किया जाएगा, पनिश किया जाएगा। सेवेंटी थर्ड को देखते हैं। Under the Sexual Harassment of Women at Workplace Prohibition Act 2013 provision relating to the cognizable of offences by the court are prescribed. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत न्यायालय द्वारा अपराधों का संज्ञान संबंधी उपबंध किस धारा के अंतर्गत दिया गया? तो तिहत्तर का यहाँ पे डी होगा, धारा 27 के अंतर्गत, मीन्स सेक्शन नंबर 27 के अंदर ये बताया गया। क्वेश्चन नंबर 74 देखते हैं। Under section 27 of the Sexual Harassment of Women at Workplace Prohibition Act 2013 the court shall take cognizance of any offences of the complaint lodged by. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 की धारा 27 के अंतर्गत न्यायालय द्वारा किसी अपराध का संज्ञान किसकी शिकायत पर किया जाएगा? तो चौहत्तर का जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा वो डी होगा। बोथ ए एंड बी की बात कर रहा है, एग्रीव्ड वुमेन की बात कर रहा है और by the person authorised by the internal और लोकल कंप्लेंट कमेटी, आंतरिक समिति अथवा स्थानीय समिति द्वारा इन निमित्त प्राधिकरण व्यक्ति के द्वारा कंप्लेंट किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 75 को डील करते हैं। Under which section 27 Under the section 27 of Sexual Harassment of Women at Workplace Prohibition Act 2013, who shall take cognizance and offences? महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 की धारा 27 के अंतर्गत संज्ञान किसके द्वारा लिया जाएगा? तो 75 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा ये बी वाला आपका करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पे मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट और जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास के द्वारा लिया जाएगा संज्ञान, मीन्स कॉग्निजेंस लेने की बात यही लोग कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 76 देखिए, every, every offences under sexual harassment, sexual harassment of women at workplace prohibition act 2013 shall be. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत प्रत्येक अपराध होगा। अब जो भी प्रत्येक अपराध बन रहा है वो किस प्रकार का अपराध बनेगा, वो नॉन कॉग्निजेबल असंज्ञेय अपराध यहाँ पे बनने वाला। क्वेश्चन नंबर 77 की हम बात करते हैं। Under sexual harassment of women at workplace prohibition act 2013 provision related to the power to make the rule of appropriate government are laid in which section. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत समुचित सरकार के नियम बनाने की शक्ति संबंध किस धारा में उपबंध कराया गया है? तो ये बी में कराया गया, धारा 29 में कराया गया, मीन्स सेक्शन नंबर 29 में ये बात कराई गई। क्वेश्चन नंबर 78 देखते हैं। The under the Sexual Harassment of Women at Workplace Prohibition Act 2013 provision related to the power of removal difficulties are laid under which section. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 के अंतर्गत कठिनाइयों को दूर करने के लिए शक्ति संबंधी उपबंध किस धारा के अंतर्गत किया गया? 78 का आपका करेक्ट आंसर सी होगा, धारा 30 के अंतर्गत इस प्रकार का किया गया उपबंध। क्वेश्चन नंबर 17 जो 9 जो आज का लास्ट क्वेश्चन है, under section 30 of the Sexual Harassment of Women at Workplace Prohibition Act 2013 how many year from the date of the commencement of the act central government shall be not take not take any action. महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न प्रतिषेध अधिनियम 2013 की धारा 30 के अंतर्गत केंद्रीय सरकार अधिनियम के प्रारंभ होने के कितने वर्ष पश्चात कोई कार्यवाही नहीं करेगी। 79 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो बी होगा, वो 2 ईयर की बात कर रहा है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास 79 यहाँ पे एमसीक्यूज के पूरे लास्ट थे। अब 79 इसमें जितने एमसीक्यू थे उस सभी एमसीक्यू को मैंने लाइन वाइज डील किया है बाइलिंगुअल में, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। दोस्तों अगर आपको लगता होगा कि मैं अच्छा बता रहा हूँ तो आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि हाँ हमें भी इससे मोटिवेशन मिलेगा। और दूसरी बात ये, अगर आप जूरिस्प्रूडेंस का वीडियो देखना चाहते हैं, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का देखना चाहते हैं, इंटरनेशनल करंट अफेयर्स का देखना चाहते हैं, तो हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर के प्लेलिस्ट में आप सर्च कर लेंगे, सारी वीडियो आपको एक लाइन में सीरीज में आपको मिल जाएंगी। वीडियो को वॉच करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। अगर हो सके तो आप इसको अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करिएगा। Thank you.